बीते मंगलवार next9news द्वारा भोजपुरी भाषा को बढ़ावा देने हेतु एवं महान गीतकार शैलेंद्र की याद में शैलेंद्र स्मृति दिवस के मौके पर भोजपुरी काव्य संध्या का आयोजन किया गया। इस काव्य संध्या पर प्रोफेसर शत्रुघ्न कुमार मौजूद रहे। शत्रुघ्न कुमार ने इस अवसर पर स्वर्गीय शैलेंद्र की काफी सारी रचनाएं एवं उनकी कार्यशैली के बारे में बड़े विस्तार से बताया एवं इस काव्य संध्या का संचालन प्रसिद्ध कवि संतोष पटेल द्वारा किया गया। इस महफिल में भोजपुरी दुनिया के कई कवियों ने शिरकत की और अपनी अपनी कविताओं के माध्यम से माहौल को मस्त कर दिया। आइए सुनाते हैं आपको क्या कुछ कहा प्रोफेसर शत्रुघ्न ने।
चौदह दिसंबर भारत में एक महान गीतकार शैलेंद्र की स्मृति में उनको श्रद्धांजलि देने के लिए हम यहाँ इकट्ठे हुए हैं। गीतकार शैलेंद्र भोजपुरी भाषा के भी बहुत बड़े गीतकार थे। हिंदी सिनेमा के रुपहले पर्दे पर उन्होंने अपने गीतों द्वारा कई दशक तक ऐसे गीतों की रचना की जिनको सुनकर आज भी हम ठिठक जाते हैं। और यही नहीं, गीतकार शैलेंद्र ने भोजपुरी भाषा में भी ऐसे गीतों की रचना की जिनको हम कभी भुला नहीं सकेंगे। मैं आज 14 दिसंबर को विशेष रूप से उनकी स्मृति में कुछ बातें ज़रूर बताना चाहूँगा। 14 दिसंबर 1966 को हम अपने परिवार के साथ मुंबई गए थे और वह इसलिए कि हमारे पिताजी गीतकार शैलेंद्र से मिलकर कुछ फिल्मों का निर्माण कर सकें। मैं यहाँ यह ज़रूर बताना चाहूँगा कि गीतकार शैलेंद्र हमारे पिताजी के मामा लगते थे। गीतकार शैलेंद्र एक बहुत ही गरीब परिवार से थे और उनका उनका पुश्तैनी मकान, उनका पुश्तैनी स्थान बिहार के आरा शहर में था। लेकिन गीतकार शैलेंद्र केवल एक गीतकार के रूप में ही नहीं, बल्कि मानवतावादी चिंतन धारा के पोषक थे। गीतकार शैलेंद्र ने कई नारे दिए, हर जोर जुल्म की टक्कर में संघर्ष हमारा नारा है, और यह गीत गरीबों के लिए, वंचितों के लिए एक मुख्य रूप से नारा बन गया। गीतकार शैलेंद्र मुख्य रूप से भोजपुर के उनके पुश्तैनी, उनके पूर्वज आरा के रहने वाले थे, लेकिन उनका कभी भी भोजपुर जाना नहीं हुआ था, क्योंकि उनके पिताजी गरीबी में बहुत दूर तक मजदूरी करने के लिए पहुंच गए थे और वहीं उनका जन्म हुआ था। और जब राज कपूर ने मुंबई में उनको देखा और उनके अंदर की जो कौशल को देखा, उनके अंदर गीतों की रचना करने के जो गुण देखे, इसलिए उन्होंने उनसे आग्रह करके उनको फिल्म जगत में आकर गीत लिखने के लिए आमंत्रित किया।
उस समय उन्होंने गीत लिखना मना कर दिया था, चूँकि बड़े खुददार व्यक्ति थे। लेकिन जब उन्हें कुछ ज़रूरत हुई और इस प्रकार उनको गीतों में, फिल्मों में गीत लिखने का अवसर प्रदान हुआ। लेकिन गीतकार शैलेंद्र के गीत केवल दिल को छू लेने वाले नहीं, और हर हर मौसम में, हर अवसर पर गाए जाने वाले गीत उन्होंने लिखे। जब भोजपुरी भाषा में पहली फिल्म बनी गंगा मैया तोहे पियरी चढ़ेबो, उस समय उस फिल्म के सारे गीतों की रचना उन्होंने ही की। और यह जानकर आश्चर्य होगा कि उन्होंने उन्हें कभी भी भोजपुरी बोलने का अवसर नहीं मिला था, लेकिन अपने पिताजी से, अपने दादा से, अपने घर में जो उन्होंने सुना था बचपन में, और जब अवसर मिला, और यह मैं यहाँ ज़रूर बताना चाहूँगा कि भोजपुरी भाषा की शक्ति, भोजपुरी भाषा में जो बल है, भोजपुरी भाषा और भोजपुरी संस्कृति में जो आकर्षण है, उसका ही परिणाम था कि जब पहली फिल्म भोजपुरी की बनी और उसमें उन्होंने अब गीत, भोजपुरी के जो गीत लिखे वो आज भी आज भी एक मील के पत्थर के रूप में है। सामान्यतः हम देखते हैं कि भोजपुरी फिल्में जब बनती हैं तो उसमें कई तरह के आरोप लगते हैं, लेकिन जब पहली भोजपुरी फिल्म बनी थी उसमें सारे उस उस फिल्म की कहानी, उस फिल्म के गीत, उस फिल्म के उद्देश्य आज भी मील के पत्थर के रूप में हैं। और मुझे ऐसा लगता है कि गीतकार शैलेंद्र को हम इसी रूप में श्रद्धांजलि दे सकते हैं कि भोजपुरी में जो आगे की फिल्में बने या भोजपुरी भाषा संस्कृति के लिए जो हम आंदोलन कर रहे हैं उसमें जो हम काम करें वह इसी रूप में हो कि इस भाषा की शक्ति को, इस भाषा की संस्कृति को हम आगे तक ले जाएं। और हम यहाँ यह ज़रूर बताना चाहेंगे कि भोजपुरी भाषा केवल एक विशेष क्षेत्र की भाषा नहीं, बल्कि सत्रह देशों में बोले जाने वाली भाषा है। और इसीलिए आज हम जब गीतकार शैलेंद्र को हम उनको स्मरण कर रहे हैं, उनको श्रद्धांजलि दे रहे हैं, तो निश्चित रूप से हमारा कर्तव्य बनता है कि इस भाषा की गीतों को ऊंचाई तक पहुंचाने में जो उनका योगदान है उसको ज़रूर हम याद करें। गीतकार शैलेंद्र के बारे में जो हम चर्चा आज कर रहे हैं, उनकी कुछ पंक्तियों को मैं ज़रूर यहाँ पढ़ना चाहूँगा। वो एक बहुत बड़े कवि भी थे और कवि के रूप में उनका हमें सम्मान करना चाहिए। उनकी कविता की कुछ पंक्तियाँ यहाँ हैं। तो जिंदा है तो ज़िंदगी की जीत में यकीन कर, अगर कहीं है स्वर्ग तो उतार ला ज़मीन पर। और इस प्रकार उन्होंने एक मानवतावादी चिंतन धारा को आगे बढ़ाया।
नेक्स्ट नाइन न्यूज़ रूम की ओर से अभिलाष की रिपोर्ट।